What's up everybody and welcome back to another video. तो अभी बज रहे रात के, कितना बज रहा है रे? रात के व्हाट द हेल? अबे सुबह हो गया? अभी तो थोड़ी देर पहले रात था, अभी सुबह भी हो गया। है? तो गाइस आजकल ना मैं टाइम पे रात को सोने जाता हूँ और कल रात जैसे ही मैं निन्नी करने बिस्तर में गया, मेरे को एक खतरनाक सा आइडिया दिमाग में आया। और मेरे दिमाग में ना रात को ऐसे बहुत येड़े येड़े आइडियाज आते रहते हैं। तो रात को सोते सोते मुझे मेरे डेस्क पे वो steering wheel दिख गया और वो steering wheel देख के मेरे दिमाग में आइडिया आया कि क्यों ना हम minecraft खेले steering wheel पे। मेरे को मालूम है ये बहुत ही येड़ा आइडिया है और इस आइडिया के लिए this morning I woke up at night. क्या बात है। मेरे को मालूम है कि ये बहुत ही येड़ा आइडिया है क्योंकि गेम को बनाया गया है कीबोर्ड और माउस से खेलने के लिए और कभी-कभी इसको तुम ना कंट्रोलर से खेल सकते हो, पर आज हम लोग इस गेम को खेलने वाले हैं इस steering wheel के साथ। मतलब अगर हमें minecraft में आगे जाना है मुझे उस पेडल को दबाना है, मुझे अगर पीछे जाना है तो मुझे इसको दबाना है। ओ आई थिंक पीछे जाने वाला काम नहीं करता है फॉर सम रीजन। और अगर मुझे minecraft में लेफ्ट जाना है तो मेरे को steering wheel को ऐसा घुमाने का है, राइट जाने का है तो उसको ऐसा घुमाने का है। और वो नीचे तुमको एक मैट दिख रहा है, वो मैट हार्ट शेप का है। प्लीज मेरे को कभी नहीं पूछना कि नीचे वहां पर वो जो मैट है वो हार्ट शेप का कायको है। यार मम्मी लेके आई थी, मम्मी को बहुत क्यूट लगा, मैं बोला था एक मैट ले आओ पैर रखने के लिए, मम्मी दिल वाला मैट लेके आ गई। क्या हूं मैं यार, क्या क्या मतलब क्या चल रहा है? मतलब कल मम्मी को बोलूंगा मम्मी जाके पावर रेंजर्स का डॉल लेके आओ, मम्मी बारबी डॉल लेके आएगी, बोले कि क्यूट लग रहा है, खेल ले इससे, खेल खेल, बहुत क्यूट है, खेल। तो इसीलिए मेरे वहां पे वो हार्ट वाला मैट है। I am so sorry guys. लोग सोच रहे होंगे कि rawknee तू तेरे minecraft को steering wheel के साथ कैसे कंट्रोल करेगा, and that is an obvious question क्योंकि minecraft को कंट्रोल करना है हमें इन बटन से और इस माउस से, पर हम minecraft को कंट्रोल करने वाले steering wheel और इस पेडल्स के साथ। और इसको करने के लिए मैंने एक बहुत ही खतरनाक साइंटिफिक टेक्निक यूज किया है। तो मुझे इंटरनेट पे एक ऐप मिला जिस ऐप के मदद से मैं इस steering wheel के सारे इनपुट्स को कीबोर्ड के साथ बाइंड कर सकता हूँ और मैं पिछले दो घंटे से वही कर रहा था। तो ये रही वो ऐप और पिछले दो घंटे से मैं इसको पूरा का पूरा बाइंड कर रहा था। तो अभी अगर तुम देखोगे कि जैसे ही मैं जैसे ही मैं एक्सेलरेटर को प्रेस करता हूँ, यहाँ पर ये प्लस एरो पे जा रहा है जो डब्ल्यू की तरफ जा रहा है, और जैसे ही मैं steering wheel को ऐसे ऐसे घुमा दूं ये डी की तरफ जाएगा, और मैं ऐसे घुमाऊं तो ये ए पे चले जाएगा। और फिर मैं सारे कंट्रोल्स बाइंड कर लिए, इसको प्रेस करने पे ये दबेगा, इसको प्रेस करने पे ये दबेगा, इसको प्रेस करने पे आई थिंक इससे जंप होगा, इससे क्राउच होगा, इससे क्या आएगा, इससे ओ इससे कंट्रोल होएगा, इससे हम स्पीड में भागेंगे और फिर इससे हम लोग इन्वेंट्री खोलेंगे और इस बटन को घुमा घुमा के ऐसे ये हमारा स्क्रॉल wheel हो गया जिससे हम लोग इन्वेंट्री के अंदर सारे आइटम्स को एक्सेस कर सकते हैं। फिर ये हो गया अपना एस्केप का बटन जिससे मैं गेम को पॉज कर सकता हूँ, और ये है मेरा माउस का कंट्रोल। तो अगर मैं इस बटन को यूज करूँ तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है मेरा माउस यहाँ पर ऐसे हिल रहा है। और फिर अगर मुझे माउस का राइट क्लिक करना है तो मुझे इसको दबाना है, और अगर मुझे लेफ्ट क्लिक करना है तो मुझे इसको दबाना है। तो ये हो गया हमारा पूरा कंट्रोलर का सेटअप। अभी जल्दी से minecraft लॉन्च करते हैं, ये कैमरा को चालू करते हैं और शुरू करते हैं आज का गेम। और बाय the way मैंने इस कैमरा को थोड़ा सा नीचे की तरफ पॉइंट किया है, तो शायद से आज इस कैमरा में ये steering wheel और मैं दोनों आ सकूं। यार मेरे इस कैमरा का यही प्रॉब्लम है कि यार इसको मैं कितना भी नीचे कर लूं ये steering wheel कैमरा में आ ही नहीं रहा है। ये मेरा कैमरा एंगल है और मेरा steering wheel इतना नीचे है। और यार गाइस तो अभी हमने minecraft को लॉन्च कर दिया है और ये अपना steering wheel लगा हुआ है। अभी ना हम लोग गेम के अंदर steering wheel से सब कुछ करने वाले हैं। ऑलराइट, तो सबसे पहले देखते हैं कि क्या हम लोग इसके मदद से माउस को घुमा सकते हैं। मुझे बेसिकली आज क्या करना है, मुझे आज बिना कीबोर्ड बिना माउस को हाथ लगाए पूरे के पूरे minecraft को खेलना है। इनफैक्ट मैं आज एक नया वर्ल्ड बनाने वाला हूं और मुझे वो नया वर्ल्ड भी सिर्फ और सिर्फ steering wheel से बनानी है। उसके लिए ना मैं कीबोर्ड यूज कर सकता हूँ ना मैं माउस यूज कर सकता हूँ। ये दोनों चीज को हम लोग साइड में कर देते हैं, उन दोनों को मुझे हाथ बिल्कुल नहीं लगाना है, मैं उन्हें बिल्कुल आज हाथ नहीं लगाने वाला हूं। तो हमने अभी गेम को लॉन्च कर दिया, हम लोग गेम के अंदर आ चुके हैं। तो अभी अगर हम लोग इसको यूज करेंगे तो हम लोग माउस को हिला सकते हैं। तो इसको प्रेस करते ही ओ यस गाइस माउस यूज हो रहा है। इसको प्रेस करते ही माउस हिल रहा है। तो अगर हम लोग इसको लेकर ऑप्शंस के पास आए और अगर मैं इसको फ्लिक करूं तो क्या ऑप्शन सिलेक्ट होगा? Yes, oh yes, it works. और अगर मुझे बैक करना है तो मैं इस बटन को प्रेस करूंगा और उससे ये बैक हो जाना चाहिए और ये बैक भी हो गया। मतलब गाइस हमने steering wheel को एकदम खतरनाक से बाइंड कर लिया पूरे गेम के अंदर। और सबसे बेस्ट पार्ट पता है क्या है, ये steering wheel के साथ शायद से मैं minecraft को एक हाथ से खेल सकता हूं। तो ऑलराइट, सबसे पहले चल के एक नया वर्ल्ड क्रिएट करते हैं। हमें यहां पर आना है, हमें इसको ओपन करना है, नीचे जाना है, क्रिएट अ न्यू वर्ल्ड। फिर न्यू वर्ल्ड को मैं नाम कैसे दूं, कीबोर्ड यूज नहीं कर सकते तो हम लोग न्यू वर्ल्ड को नाम नहीं दे सकते। न्यू वर्ल्ड को बिना नाम के चालू करना पड़ेगा हमें, क्रिएट न्यू वर्ल्ड। और इसी के साथ हमने पूरा का पूरा minecraft का नया वर्ल्ड क्रिएट किया है सिर्फ और सिर्फ इस steering wheel के साथ। और बाय the way guys, आगे बढ़ने से पहले मेरे पास तुम सबके लिए एक चैलेंज है। नीचे ना एक सब्सक्राइब का बटन है, क्या तुम उस सब्सक्राइब के बटन को अपने कोनी से दबा सकते हो? मतलब ऐसा करके ऐसा करके दबा सकते हो? ट्राई करो जल्दी, नीचे ट्राई करो। क्या क्या तरीका है सब्सक्राइबर मांगने का। जल्दी चैनल सब्सक्राइब करो यार। और अगर तुमने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी वीडियो को लाइक करो। आज की वीडियो का लाइक को रखते हैं 75,000 लाइक्स का। ओके, तो अभी गेम लॉन्च हो चुका है, अपना वर्ल्ड बन चुका है। इससे हम लोग यहां वहां देख सकते हैं। और अगर मैं यहां पर पेडल को प्रेस करूं तो हम लोग आगे जाने वाले। steering wheel को राइट साइड मोड़ते हम लोग राइट जाएंगे, लेफ्ट साइड मोड़ते हम लोग लेफ्ट जाएंगे। इस बटन से जंप होगा, I think इस बटन से हम लोग स्प्रिंट कर सकते हैं। तो मुझे बस एक्सेलरेटर को दबाना है और मुझे इस बटन को प्रेस करना है, इससे हम लोग स्प्रिंट कर सकते हैं। इससे हम लोग जंप करेंगे, इससे हम लोग क्राउच करेंगे अगर हमको आराम से कहीं चलना हो तो। और इस लीवर से मैं ब्लॉक्स को तोड़ सकता हूँ। नाइस। सो ऑलराइट गाइस, मैंने अभी जस्ट रियलाइज किया कि अगर मुझे minecraft खेलना है तो मुझे दोनों हाथ लगेंगे, मतलब मैं इस हाथ से रिकॉर्डिंग नहीं कर सकता हूँ। सो अभी हम लोग चलते हैं minecraft के अंदर और मैं दोनों हाथों से steering wheel को घुमाने वाला हूं और हम लोग खेलने वाले Minecraft on a steering wheel. Alright guys, तो हम लोग minecraft के अंदर आ चुके हैं। सबसे पहले हम लोग minecraft में, मैं क्राउच कर रहा हूं, सबसे पहले minecraft के अंदर क्या करने वाले, सबसे पहले हम लोग minecraft के अंदर झाड़ तोड़ने वाले। तो तो ये हाथ से हम लोग ऐसे लकड़ी तोड़ लेंगे, ये एक लकड़ी तोड़ ली, ये हमने दूसरा लकड़ी तोड़ दिया और ऊपर देखकर ये हमने थर्ड लकड़ी को तोड़ लिया। क्या मुझे एक और लेना चाहिए? हाँ I think इस पूरे झाड़ को तोड़ लेते हैं। शिट। तो इस steering wheel का एक ही प्रॉब्लम है कि मैं minecraft में पीछे नहीं जा सकता हूँ। तो जो अगर मैं एक बार आगे निकल गया, मुझे आगे जाना है, अगर मुझे पीछे आना है तो मुझे ऐसे घूम के फिर ही पीछे आना पड़ेगा। भाई मैं कंट्रोल भूल जा रहा हूँ किससे क्या होता है। All right all right all right, तो हमने पांच लॉग्स तोड़ लिया है। हमें सबसे पहले क्या करना है, तो अभी ये जो पांच लॉग्स है, हमें ये पांच लॉग्स से सबसे पहले हमारा बेसिक आइटम्स बनाना है। तो अभी हम लोग जानने वाले हैं कि क्या हम लोग steering wheel से क्राफ्टिंग कर सकते हैं। तो पहले हम लोग खोल लेंगे इन्वेंट्री, और अगर मैं इससे माउस यूज कर सकता हूं तो मैं इसको इस ऐसे लेकर आ सकता हूं, और अगर मैं इसको ऐसे लेकर यहां पर छोड़ दूं तो मैंने यहां पर सारे लकड़ियां जमा कर लिए। ऑल राइट, फिर अगर मैं इस लकड़ी को लेकर जाऊं और मैं यहां पर राइट क्लिक करूं तो एक एक लग गए और ये हमने लगा दिए। वेट अ सेकेंड, ओ अगर मैं यहां पर कंट्रोल को प्रेस करूं, मतलब मतलब इस बटन को प्रेस करूं, steering wheel के अंदर जो ये बटन है इसको प्रेस करूं और साथ साथ मैं लेफ्ट क्लिक दबाऊं तो सारे आइटम एक साथ इन्वेंटरी के अंदर आ जाएंगे। ऑलराइट, तो हम लोग बनाते हैं हमारा सबसे पहले टूल्स हमारे steering wheel के साथ। ओ शिट, पहले हमें क्राफ्टिंग टेबल बनाना है, मैं तो भूल ही गया था। तो थोड़ा सा स्लो है इसमें करना। अरे लगा देख तो थो, अबे पूरा रखना है। ओके, तो थोड़ा सा स्लो है इसमें चीजें करना, but then but then it's a challenge. Alright, तो अभी हमारा जो इन्वेंट्री है वो इन्वेंट्री स्लॉट फर्स्ट पे। अभी हमें इस wheel को घुमाकर उसको लास्ट वाले पे लेके जाना है जहां पे अपना क्राफ्टिंग टेबल रखा हुआ है। फिर हम लोग राइट क्लिक से क्राफ्टिंग टेबल को प्लेस कर देंगे और हमने कर दिया प्लेस। भाई यार तो ये तो इजी है यार, मेरे को लगा था ये करना डिफिकल्ट होगा, मेरे को लगा इसमें चैलेंज होगा, पर ये तो बहुत ज्यादा इजी है। ऑलराइट, तो अभी इस पर हम लोग राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद हम लोग इसमें से क्राफ्ट करने वाले हैं एक पिकैक्स और एक एक्स, क्योंकि वो चीजें हमें सबसे पहले चाहिए। ऑलराइट, हमने यहाँ से आधी उठा ली है, तो ये तीन लगा दिए और ये बन गया अपना पिकैक्स। फिर उसके बाद हमें इस तीनों को लेकर जाना है, राइट क्लिक प्रेस करके ऐसे कर, ओ शिट, ऐसे नहीं करना है, इसको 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 ऐसे लगा देना है और ये बन गया हमारा वुडन एक्स। तो हमने वुडन एक्स और वुडन पिकैक्स दोनों के दोनों बना लिए minecraft के अंदर steering wheel की मदद से। तो पहले हम लोग इसको तोड़ लेंगे, इसको तोड़ के साथ में लेके जाएंगे क्राफ्टिंग टेबल को। ऑलराइट, तो हमने क्राफ्टिंग टेबल को तोड़ लिया है, क्राफ्टिंग टेबल हमारे साथ है। तो अभी हमें अगला करना क्या है, एक सेकेंड, मैं तो भूल ही गया कि minecraft में करना क्या होता है। I think हम लोग minecraft में बकरियां मारेंगे। हेलो बकरी, बकरी प्लीज कोऑपरेट, प्लीज कोऑपरेट करो। अरे जंप कैसे, प्लीज कोऑपरेट बकरी, बकरी प्लीज प्लीज कोऑपरेट बकरी। हाँ नाइस नाइस कोऑपरेशन बकरी है, तू तू भी इधर आ। तो हमारा आज का चैलेंज है, हमें minecraft के अंदर एक बेसिक सा घर बनाना है। हमें आज का रात सर्वाइव करना है, जिसके लिए हमारे पास दो वुल तो है, तो मैं इससे बेड बना के सो सकता हूँ। और यहाँ पर हमें तीसरा वुल मिल सकता है, पर then यार ये तो अलग कलर का बकरी है, मुझे सफेद बकरी चाहिए। इधर आ, अबे कहाँ भाग रहा है, इधर आ भाई। वो रहे अनेक सफेद बकरियां। तो हम लोग पहले steering wheel के मदद से, ओए ऊपर चल, ऊपर चल, डूब के मर जाएगा। तो हम लोग जल्दी जल्दी तैर के वहां तक चलते हैं और यहाँ पर मुझे एक और बकरी मारना है। इधर आ बकरी, इधर आ बकरी।
इतना आगे नहीं जाने का था, थोड़ा जल्दी ब्रेक मारने का रहता है। और इधर आ। हाँ मुझे मिल गए तीन वुल। नाइस, थोड़ा सा खाना ही मिल गया, तीन वुल भी मिल गया। तो अभी मुझे क्या करना है, अभी मुझे अगला बनाना है मेरा एक स्टार्टर बेस। मुझे एक छोटा सा घर बनाना है minecraft के अंदर, जिस घर में हम लोग अपना पहला रात सर्वाइव करेंगे, जिस घर में हम लोग पहला रात रहेंगे। तो उसके लिए हमें सबसे पहले तोड़ना है कुछ लकड़ियां। तो जल्दी लकड़ी तोड़ लेते हैं। ये हमने एक तोड़ लिया, ये हमने एक और तोड़ लिया, ये इसके बाद एक और, और ये और। भाई बहुत सारी लकड़ियां तोड़ेंगे। मैं सोच रहा हूँ हम लोग minecraft के अंदर ना एक घर बनाएंगे और उसके बाद ना हम लोग डायमंड माइनिंग करने जाएंगे। क्या हम लोग steering wheel के साथ डायमंड ढूंढ सकते हैं? और गाइस अगर हमने steering wheel के साथ डायमंड ढूंढ लिया तो जितने भी नूबड़े जिन लोग ना माउस और कीबोर्ड से डायमंड नहीं ढूंढ सकते उन लोग पे मैं हंसूंगा, पता है, उन लोग पे मैं हंसूंगा। भाई मैं steering wheel से डायमंड ढूंढ रहा हूँ, तुम्हें माउस कीबोर्ड से नहीं मिल रहा डायमंड, नूब्स। ओके अभी इन्वेंट्री खोल के हमें सबसे पहले इसको यहाँ पर ले जाना है, ऐसे रखना है और इसको निकाल लेना है। क्या 46 प्लैंक्स काफी होगा? पता नहीं, हम लोग थोड़े और प्लैंक्स तोड़ेंगे। तो गाइस minecraft के सर्वाइवल में सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं लकड़ियां, और हमें पत्थर भी तोड़ना है एक्चुअली। ओके हम लोग चलेंगे कहीं तो पत्थर ढूंढने। अगर कहीं हमें ओपन पत्थर मिला, ओ वो रहे पत्थर, वो रहे खुले खुले पत्थर, तो हम लोग जल्दी जल्दी वहां तक जाएंगे और वहां जाके ना हमको पत्थर तोड़ने। इधर आ, ओए भाग कहाँ रहा है भाई? मेरे को खाना है बनाना minecraft के अंदर। ओके मेरे पास सात मटन है, इसको मैं कुक कर सकता हूँ अभी। भाई steering wheel से ये स्टीयरिंग को ऐसे लग रहा है मैं गाड़ी चला रहा हूँ, दीवार पर ठोकने वाला हूँ। ओ शिट। ओके तो हम लोग पत्थर के पास आ चुके हैं। अभी हमें यहां से थोड़े से पत्थर तोड़ने हैं, जिसके लिए हम लोग जाएंगे अपने वुडन पिकैक्स की तरफ और यहाँ पर तोड़ना चालू करेंगे पत्थर। हमें एग्जैक्टली पहले आठ पत्थर चाहिए फर्नेस बनाने के लिए, और उसके बाद हमें चाहिए थोड़े और पत्थर, जिससे हम लोग, हम लोग हमारे स्टोन के टूल्स बनाएंगे। जिस स्टोन के टूल से हमें माइन करना है आयरन, और उस आयरन से बनाने आयरन के टूल, जिससे हम लोग माइन करेंगे डायमंड्स। ओ यहाँ पर कोल भी है। क्या हम लोग कोल लकड़ी के टूल से तोड़ सकते हैं? हाँ मेरे को पता ही नहीं था। आई बेट गाइस जितने भी लोग बहुत टाइम से minecraft खेल रहे हैं ना और अभी उनके पास नेदरराइट के आइटम्स है, उन लोग भूल चुके हैं कि ये वुडन के टूल से क्या होता है क्या नहीं होता है। ओके I think अपने पास सफिशिएंट कोल है। इस कोल को हम लोग यूज करेंगे हमारा खाना पकाने के लिए और हमारे आयरन को स्मेल्ट करने के लिए। तो बेसिकली हम लोग सर्वाइवल minecraft खेल रहे हैं बट steering wheel के साथ। ऑलराइट तो I think अपने पास अभी इनफ कोल हो चुका है। एग्जिट कहां से है? ओ शिट शाम होने वाली है। ओ शिट रात हो गई है। ओ wait a second, wait a second, wait a second, इसके पहले कि मॉब स्पॉन हो जाए भाई मेरे को जल्दी जल्दी से बेड बना लेना है भाई। अरे जल्दी जल्दी चल भाई, अरे ये जल्दी घूम। Shit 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 guys, बस थोड़े ही देर में मॉब स्पॉन होना चालू हो जाएंगे। ओ भाई मैंने क्यों देर कर दी? ओ शिट ओ शिट, इससे पहले ही कोई मॉब स्पॉन होके मुझे मार दे। जल्दी जल्दी बेड लगा के सो जाता हूँ। सो जा सो जा सो जा भाई, इधर मरना नहीं है। क्रीपर रीपर प्लीज नहीं आना, प्लीज क्रीपर नहीं आना। ओ ओ यस हम लोग रात सरवाइव कर गए गाइस भाई बिना घर बनाए हमने रात सरवाइव कर लिया ज़मीन पे सो के भाई। भाई मुर्गी तू क्या देख रहा है मेरे को? ऑलराइट अभी हम लोग बनाने वाले एक फर्नेस और ये हमने बना लिया एक फर्नेस तो ये हमारा अगला एजेंडा है कि हमें एक फर्नेस को यहाँ पर लगाना है और उस फर्नेस के अंदर हमें डालना है हमारा सारा का सारा खाना और उसके साथ हम लोग डाल देंगे कोल जिससे अपना खाना पक के बाहर आ जाएगा। तो ये हमने अपना सारा खाना पकने के लिए लगा दिया है फर्नेस के अंदर। तो अगला हम लोग क्या करेंगे? अगला हम लोग minecraft के अंदर हमारा एक घर बनाने वाले ओके घर बनाने के लिए सबसे पहले हमें ओक प्लैंक्स के पास आना है। और ना हम लोग छोटा सा घर बनाएँगे, ज़्यादा बड़ा सा घर नहीं चाहिए हमें, ठीक है? हमें छोटा मोटा सा घर भी चलेगा। तो हमने एक ब्लॉक लगा लिया। अभी तुम लोगों को बता दें कि हम लोग इस गेम के अंदर पीछे नहीं आ सकते, हमें सिर्फ़ आगे आगे जाना है। तो हमें थोड़ा सा ना अलग स्टाइल में बिल्डिंग करना पड़ेगा, जिससे हमें आदत शिट जिससे हमें आदत नहीं है। और ये मैंने पहले ही हक दिया shit oh shit guys building करना थोड़ा सा मेरे को भी डिफ़िकल्ट लग रहा है, क्योंकि मेरा minecraft के अंदर आदत है कि मैं बिल्ड करते करते पीछे जाता रहता हूँ और वो हम लोग यहाँ पर नहीं कर सकते। तो एक काम करते हैं, हम लोग ना साइडवेज बिल्डिंग करते हैं। तो ये लग गई एक और, ये लग गई एक और। आ, यार छोटा सा घर बनाएँगे, ठीक है? ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए घर हमें, ठीक है? देखो यार हमारे शौक छोटे, हमें ज़्यादा बड़े घर नहीं चाहिए, ठीक है? छोटे छोटे घर में हम रह लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लग गए। ओके। ओ शिट, अब मैं इसके ऊपर कैसे लगाऊँगा? तो अब मुझे इसके ऊपर ऐसे कूदना, अबे यार ये टाइम पे एक्सीलेटर छूटता नहीं है मुझसे। तो अभी हमें जंप कर, एक वेस्ट हो गया, शिट <laughs> ये बहुत डिफ़िकल्ट है। ओ शिट, तुम लोग कोई आवाज़ आ रहा है? ये आवाज़ पता है, मैं स्टीयरिंग पेडल को ऐसा टप्पे मार रहा हूँ पैर से, ऐसा लात मार रहा हूँ, थोड़ा सा, थोड़ा सा आगे, थोड़ा सा आगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा आगे। ये घर का हाइट कितना होना चाहिए? आ, ये हो गए तीन ब्लॉक्स। क्या तीन ब्लॉक के हाइट का घर काफ़ी है? वो what exactly तीन ब्लॉक का सामान था अपने पास। ओके I think तीन ब्लॉक हाइट का घर काफ़ी है अपने लिए। तो जल्दी चलते फर्नेस के पास और फर्नेस से हम लोग खाना निकाल के पहले खा लेते हैं। ओके खाना खाने के लिए खाने के पास जाना है और राइट क्लिक दबानी है। राइट क्लिक नहीं मतलब ये पेडल को दबाना है और हमने खाना खा लिया। नाइस। तो हमें थोड़ी और लकड़ियाँ चाहिए, तो हम लोग चलते हैं लकड़ियाँ काटने। मुझे यहाँ पे थोड़े लकड़ियाँ नज़र आ रहे हैं, तो जल्दी चलते लकड़ियों के पास और यहाँ से लकड़ी काट के लेकर आते पहले।
Two hours later.
मेरे को गेम खेलते खेलते बीच में हगने आ गया था, तो मैं हगने चला गया। ओ भाई बाहर पूरा धूप निकल गया, सुबह हो गई। भाई आज मम्मी से पिट रहा हूँ मैं, आज मम्मी से पिट रहा हूँ मैं यार, इतना सुबह तक जागा हूँ, आज मम्मी पीटेगी मेरे को। ओके तो मैं जाके और लकड़ियाँ लेकर आया हूँ। अभी मुझे अभी मुझे पहले इन लकड़ियों का लकड़ी बना, लकड़ियों का लकड़ी कैसे बनता? I mean logs का प्लैंक्स बनाने का है। <laughs> लकड़ियों का लकड़ी बना लेंगे। अबे कैसे होता है ये? कंट्रोल भूल गया मैं भाई, दो मिनट में हगने क्या चला गया, मैं कंट्रोल ही भूल गया गेम का। ओके तो अभी अपना छोटा सा सिंपल सा जो घर है, इस घर का मेरे को छत बनाने का है और छत बनाने के लिए मेरे को लकड़ी चाहिए। ये आ गया लकड़ी हाथ में। Jump plus jump plus jump, right click, sorry, jump plus. Okay तो अभी हम लोग इस घर का छत बनाना चालू करेंगे, जिसके लिए अपने को ऐसा ऐसा करके ब्लॉक्स लगाने का है। ओ गाइस क्या मैं यहाँ से वहाँ तक जंप कर सकता हूँ? गाइस मेरे को अभी यहाँ से वो साइड तक जंप करना है। तो biggest challenge of my life in three two one हक दिया। शिट पर नो वरीज हम लोग यहाँ पर ऐसे ऐसे ब्लॉक लगाते रहेंगे। ओके थोड़ा डिफ़िकल्ट था ब्लॉक्स लगाना, पर अपन ने सारे ब्लॉक्स लगा लिए और यहाँ पर अभी मुझे दरवाज़ा बनाने का है। तो दरवाज़ा बनाने के लिए क्राफ्टिंग टेबल के पास जाना पड़ेगा। क्राफ्टिंग टेबल के पास जाने के बाद हम लोग इस पर राइट क्लिक करेंगे और दरवाज़ा कैसे बनता है? I think दरवाज़ा बनाने के लिए मेरे को ऐसा प्ले ओ यस मेरे को दरवाज़ा बनाना आता है minecraft के अंदर। भाई, मेरे को minecraft के अंदर दरवाज़ा बनाना आता है। भाई, इतनी खुशी मेरे को लाइफ में आज तक कभी नहीं हुई कि मेरे को minecraft के अंदर दरवाजे का रेसिपी पता है। ओके फिर यहाँ पे दो दरवाजे लगा देंगे और लेडीज़ एंड जेंटलमैन हमने minecraft में वो किया है जो आज तक कभी किसी ने नहीं किया। हमने minecraft के अंदर एक घर बनाया, वो भी steering wheel के साथ। <laughs> ओके, तो अपना अगला टारगेट है कि अपने को अभी हम लोग को बनाना है स्टोन के टूल्स। ये बन गया अपना स्टोन का पिकैक्स और इससे बन जाएगा अपना स्टोन का एक्स। ये बन गया। भाई यहाँ पर अगर मेरे पीछे कोई ज़ॉम्बी पड़ता है तो मेरे लग गए भाई। ऑलराइट तो अब ये सब चीज़ों को मुझे तोड़ना है, मुझे इनको शिफ्ट करना है मेरे घर के अंदर, क्योंकि अभी अपन ने घर बना लिया है। अभी हम लोग बाहर नहीं रहेंगे, हम लोग घर के अंदर रहेंगे। तो ये घर के अंदर आ गए। घर के अंदर आने के बाद मेरे को सबसे पहले डालने का है क्राफ्टिंग टेबल। ये ये कोने में, अरे ये कोने में जाएगा क्राफ्टिंग टेबल, फिर यहाँ पर जाएगा अपना बेड, और उसके बाद उसके बाजू में जाएगा अपना, अरे अबे आजा, अपना फर्नेस, थोड़ा पीछे से लगाना पड़ेगा। उसके साइड में आएगा अपना फर्नेस। तो अभी गाइस हमने minecraft के अंदर हमारे घर को पूरा का पूरा सजा लिया है। ये हमारा बिस्तर है और ये हमारा फर्नेस है। फर्नेस के अंदर आग जलेगा और वो आग से हम अपना पैर सेकेंगे। ओके फिर से रात हो गया। It is sleeping time. और रात ठीक से हुआ नहीं अभी तक, थोड़ा और रात होने का हमको वेट करना पड़ेगा। ओके अभी हम लोग रात होने का वेट कर रहे हैं, तो अभी रात होने के बाद हम लोग सो जाएँगे और कल सुबह उठ के हम लोग सबसे पहले जाने वाले डायमंड ढूँढने को। ओ नहीं वेट, डायमंड के लिए मेरे को पहले आयरन का टूल्स चाहिए, पहले आयरन का टूल्स। ओके रात हो गया, निन्नी करने चलते हैं। निन्नी टाइम गाइस, minecraft में रात को गेम नहीं खेलना होता है, रात को निन्नी करना होता है। Everybody knows that. Okay तो एक काम करते हैं, हम लोग ना आयरन ढूँढने के लिए ना उधर ही जाते हैं जहाँ पे हमने कोल माइनिंग करी थी। तो इधर अपन ने कोल माइन किया था, तो एक काम करते हैं इधर ही आ जाते हैं आयरन ढूँढने के लिए ना। तो यहाँ पर आकर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चलते हैं स्टोन का पिकैक्स निकालते हैं और इधर तो कोल है, तो हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग ये साइड पे खोदना चालू करते हैं। तो इधर खोदते रहते भाई, क्या इधर आयरन निकलेगा? भाई मेरे को अभी तक आयरन नहीं मिला है, मुझे अगला डायमंड ढूंढना है। ओ ओ वेट, मेरे को यहाँ पे आयरन मिल गया। ओ यस भाई कितना आयरन मिला मुझे? मुझे अभी तक मिला है चार आयरन। एक्चुअली मुझे ज़्यादा आयरन चाहिए भी नहीं, मेरे को सिर्फ़ तीन आयरन चाहिए। क्या यहाँ पे और थोड़ा आयरन है? यहाँ पर और आयरन नहीं है। ओके चार आयरन सही है, अपने को बस तीन ही आयरन चाहिए। एनीवे हमें बस एक आयरन का पिकैक्स बनाना है, तो हमें सिर्फ़ तीन आयरन चाहिए। ओके हम लोग घर के अंदर आ चुके हैं। अभी घर के अंदर घुसने के बाद पहले दरवाजे को ऐसे बंद कर लेंगे, फिर इधर आके हम लोग हमारे आयरन को पिघला लेंगे।
चले जा। ऑलराइट गाइस, अभी हमारे आयरन का जुगाड़ हो चुका है। अभी हमारा अगला गोल है, हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट गोल है वो है कि हमें ढूंढना है डायमंड्स। और जैसे ही हमें डायमंड्स मिल जाएंगे हम ये गेम सक्सेसफुली जीत जाएंगे और हम बन जाएंगे minecraft के प्रो प्लेयर, क्योंकि हमने minecraft खेला steering wheel के ऊपर। तो जब तक यहाँ पे कोल बन रहा है काम करते हैं। मेरे को यहाँ पे बनाने का है कुछ डंडिया और फिर वो I think अपना कोल बन चुका है। I mean iron बन चुका है। क्या बोल रहा हूँ, कोल बन चुका है। भाई नींद में गेम खेल रहा हूँ ना, ऐसे ही होता है, कुछ भी बोलते हैं। ओके, यहाँ पे जाके सबसे पहले अपने को ये लगाना, मुझे पता नहीं मैंने इतने सारे क्यों लगा दिए, पर मुझे थोड़े चाहिए थे। फिर मुझे लगाना है यहाँ पे तीन आयरन, जिससे बन जाएगा अपना आयरन का पिकैक्स। और फिर मेरे को बनाना है थोड़े से टॉर्चेस, क्योंकि माइन के अंदर अंधेरा रहेगा तो मेरे को टॉर्च चाहिए। और अभी इन टॉर्चेस को मैं डाल दूंगा मेरे ऑफ हैंड में, तो जैसे ही मैं अंधेरी जगह पे जाऊंगा मेरे हाथ से जो टॉर्च है ये रिफ्लेक्ट करते रहेगी। यार मैं तुम लोगों को टॉर्च कैसे काम करता है क्यों समझा रहा हूँ, सबको पता है टॉर्च काम कैसे करता है। ऑलराइट गाइस, तो अभी हम लोग चलने वाले हमारे सबसे इंपॉर्टेंट काम के लिए, और वो है डायमंड ढूंढना। और उससे पहले मेरे को थोड़ा निन्नी करने का है। अभी क्या टाइम हो रहा है, अभी दोपहर हो रहा है, तो थोड़ा वेट करते हैं, आराम से निन्नी विन्नी करके सुबह जाएंगे। ऑलराइट गाइस, अभी भी हो रहा है गुड मॉर्निंग और अभी हम लोग चलने वाले डायमंड माइनिंग करने के लिए, जो कि हमारा आज का आखिरी चैलेंज है। और मैंने यहाँ पर थोड़े से और पिकैक्स बना लिए और मैंने थोड़ा और खाना पका लिया है। और अभी हम लोग यहाँ से नीचे खोदना चालू करने वाले हैं। आई मुझे इतना बताइए कि ये जो minecraft 1.18 है, इस 1.18 में तुम जितना नीचे जाओगे डायमंड मिलने के चांसेस उतने ज्यादा बढ़ जाएंगे। और मैं इस गेम के अंदर F3 भी दबा नहीं सकता हूं, तो मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं होगा कि मेरे कोऑर्डिनेट्स क्या है, मैं कितना नीचे आया हूं। पर then I think मैं सीधा जाने वाला हूं बेडरॉक तक। I think bedrock enough नीचे हो जाएगा। तो मेरे को ऐसा सुनने में आया कि बेडरॉक के पास सबसे ज्यादा डायमंड्स मिलते हैं, तो अभी हम लोग सीधा खोदते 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 बेडरॉक तक जाएंगे। <laughs> अगर मेरे को नीचे ऐसे खोदते खोदते डायमंड मिल जाए तो <laughs> पूरा चैलेंज उधर ही खत्म, मजा आ जाएगा। और रेडस्टोन था। ओ शिट, मेरे को आसपास ध्यान देना पड़ेगा। मैं आसपास ध्यान नहीं दे रहा हूँ। फोकस rawknee फोकस। मैं थोड़ा नींद में, अभी टाइम साढ़े आठ हो रहा है, पर मेरे को फोकस करना है। हमें खोदना है बेडरॉक तक। अबे कितना नीचे है बेडरॉक? भाई अच्छा हो मैंने और दो पिकैक्स बना लिए, <laughs> वरना जाके फंस जाता मैं नीचे। ओके, यहाँ पर गोल्ड है और डायमंड है और भी नीचे। ओ मेरा पिकैक्स टूट गया। अभी क्या गलत जगह पे टूटा है। यहाँ बाजू में केव है, एक बार केव देख लूं क्या? नहीं नहीं, मैं केव वेव कुछ नहीं देख रहा हूं, मैं सीधा जा रहा हूं बेडरॉक तक। और एक्चुअली ना मैं ना ये जो केव है ना इसको मैं ना ऊपर से बंद कर देगा, क्योंकि मेरे को भरोसा ही नहीं है। मालूम पड़ा ऊपर से ज़ॉम्बी आया सीधा मेरे ऊपर गिरा। ओ नहीं, ज़ॉम्बी नहीं, क्रीपर। क्रीपर आके मेरे ऊपर गिरा तो लग गए, एक बार भी खत्म। मेरे को मरना नहीं इस गेम के अंदर। ऑल राइट, खोदते रहना है, खोदते रहना है। बेडरॉक कितना नीचे है?
ओ यस फाइनली हम लोग बेडरॉक तक पहुँच चुके तो अभी अपने को क्या करने का है? अभी अपने को बेडरॉक के पास स्ट्रिप माइनिंग करने का है। भाई, बचपन के दिनों की यादें ताज़ा हो गई minecraft खेलने वाली। भाई minecraft में डायमंड खोदने कितना जमाना हो गया मुझे। अगर मैं सीधे लाइन में ऐसे खोदते रहूँ तो क्या मुझे डायमंड्स मिलेगा? वो एक काम करते ना एक्चुअली हम लोग ना इधर डायरेक्टली नहीं खोदते, ठीक है? हम लोग ना एक दो ब्लॉक ऊपर जाके खोदते क्योंकि अभी क्या है, नीचे ना बेडरॉक है। और अगर हम लोग एक दो ब्लॉक ऊपर जाके खोदे ना तो शायद से नीचे अपने को डायमंड मिलने के चांसेस बढ़ जाएँगे। डायमंड मेरे को लग रहा है मेरे सारे पिकैक्स टूटने वाले डायमंड ढूँढने में। ओ भाई steering wheel में यार खेलना मुश्किल है, मैं कब से तोड़े जा रहा हूँ, मेरा हाथ दर्द कर रहा है। तुम लोगों को दिख रहा है मैं यहाँ पे पत्थर तोड़ रहा हूँ। और ये पत्थर तोड़ने के लिए मुझे ऐसे इसको पकड़े जाना पड़ रहा है। मैं लिटरली इसको ऐसे पकड़ा हुआ हूँ और इसको ऐसे इतने देर से पकड़ा हूँ कि अब मेरा हाथ दर्द हो गया। अब लिटरली मेरा हाथ दर्द कर रहा है। ये मेरा हाथ पूरा दर्द कर रहा है अभी। पर डायमंड्स कहाँ पर है? यार minecraft में डायमंड ढूंढना इतना डिफ़िकल्ट है। एक काम करते हैं, अभी ना ये साइड खोदना चालू करते हैं। जब गाइस तुमको डायमंड एक साइड ना मिले, तुम्हें पता है क्या करना है? तुम्हें करना है। <laughs> तुम्हें दूसरे साइड खोदना चालू करना है। और अगर तुम्हें वहाँ भी डायमंड नहीं मिला तो तुम्हें तीसरे साइड खोदना चालू करना है। और अगर तुम्हें तीसरे साइड पे डायमंड नहीं मिला तो चुपचाप गेम बंद करने का और सोने जाने का। अगले दिन खोदने का। नहीं नहीं खोदने का ही नहीं, बंद, डिलीट, minecraft अनइंस्टॉल कर देने का। मैं minecraft अनइंस्टॉल करने वाला हूँ अभी। भाई इतना मुश्किल क्यों है डायमंड ढूंढना? गाइस मेरे को लग रहा है मेरे सारे पिकैक्स टूटने वाले बस डायमंड ढूँढने के पीछे। यार मेरा एक्चुअली हाथ दर्द कर रहा है। अबे रेडस्टोन क्यों दे रहा है डायमंड दे। हाँ मेरा एक और पिकैक्स टूट गया। तो अब मेरे पास बचे सिर्फ़ दो पिकैक्स और अगर ये दो पिकैक्स टूट गया और मुझे डायमंड नहीं मिला तो यार बेइज्जती हो जाएगी यार। प्लीज़ यार डायमंड दे दे भाई। ओ, यहाँ पे लेफ़्ट में बुड़बुड़ बुड़बुड़ कर रहा है। तुम लोगों को पता है राइट गाइस जहाँ पे बुड़बुड़ करता है उसके पास डायमंड मिलने का चांसेस ज़्यादा होता है। भाई जल्दी चलो बुड़बुड़ के पास। अगर इधर बुड़बुड़ हो रहा है मतलब डायमंड ज़्यादा मिलेगा उधर। भाई अभी बुड़बुड़ राइट साइड से हो रहा है। गाइस मैं अभी एक चीज़ रियलाइज़ कर रहा हूँ। मैं गधे की तरह लावा के पास तो जा रहा हूँ, पर अगर यहाँ से लावा आना चालू हो गया तो मैं इतनी जल्दी भाग भी नहीं पाऊँगा। प्लीज़ लावा डायरेक्ट सामने से मत आ जा। प्लीज़ ओ भाई, हर जगह से बुड़बुड़ बुड़बुड़ आवाज़ आ रहा है। मेरे को ओ शिट ओ भागो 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 भागो, लावा आ गया, भागो। मेरे को ना अभी दूसरे साइड खोदना पड़ेगा। ओके ये साइड अपने को पक्का डायमंड मिलेगा ये साइड ना अपने को पक्का डायमंड मिलेगा, पक्का। हंड्रेड परसेंट डायमंड मिलेगा, एक सौ प्रतिशत one thousand one million and one percent अपने को डायमंड मिलने वाला है अभी। भाई डायमंड क्यों नहीं मिलता भाई? भाई डायमंड मिलना इतना मुश्किल क्यों है इस गेम के अंदर? ओ! ओ! अब देखो फाइनली डायमंड मिल गया। भाई मेरे को जब लग रहा था कि मैं डायमंड नहीं मिलने वाला, हमें फाइनली डायमंड मिल गया। ऑल राइट <laughs> तो हमारे पास कितने डायमंड है? यहाँ पर एक, दो, तीन diamond. Oh yes oh yes guys हमें फाइनली डायमंड मिल गया। और इसी के साथ गाइस हम आज का playing Minecraft on steering wheel challenge जीत चुके हैं। हमें मिल गया डायमंड, हमने बना लिया है घर, और इसका मतलब ये है कि हम लोग steering wheel के ऊपर minecraft बिल्कुल खेल सकते हैं। एनीवे गाइस आज के वीडियो के मज़ा आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए सब्सक्राइब करो, और तुमसे मिलता हूं मैं अगले वीडियो में। के लिए बाय बाय।